Hello everyone, welcome to my channel Learn With Fayeja. आज हम एक ऐसी हेल्थ प्रॉब्लम और इसके सोल्यूशन के बारे में बात करेंगे कि आप यहाँ पे इस वीडियो में देख रहे हैं कि आपकी जो नाक है वो कॉन्स्टेंटली बह रही है, जिसके कारण आपको अपने नाक जो है वो बार-बार साफ़ करनी पड़ती है, या फिर नाक से आपकी पतली सी इस तरीके से बलगम बह रही है और बलगम आने के कारण आपके गले में खट्टा सा स्वाद लगता है और आपको सुगंध नहीं आ रही है because आपका जो नाक है, आपका जो नोज़ है वो बंद हो गया है। तो ये जो सभी सिम्टम्स हैं वो इंडिकेट करते हैं कि आपको राइनोरिया की बीमारी हो सकती है। तो चलिए सीखते हैं राइनोरिया के बारे में डिटेल में, लेकिन उससे पहले जानेंगे कि राइनोरिया क्या है। तो राइनोरिया को हम रनी नोज़ भी कह सकते हैं। तो आज हम क्या-क्या सीखेंगे, सबसे पहले इंट्रोडक्शन से बात करेंगे, then causes, symptoms, diagnosis and treatment. ये जो सारे चैप्टर्स है वो आज हम हमारे आज के वीडियो लेक्चर में वन बाय वन स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं राइनोरिया। तो राइनोरिया को रनी नोज कहते हैं। राइनो का मतलब होता है नाक का और रोइया का मतलब होता है डिस्चार्ज यानी कि फ्लो, जो नाक से इस तरीके से आपको बह सकता है, जिसे हम राइनोरिया कहते हैं। अब रनी नोज के बारे में थोड़ा सा और जान लें तो यहाँ पे आप ये जो ग्रीन कलर का देख रहे हैं वो है म्यूकस, जिसे हम पोस्ट नाटल ड्रिप कहते हैं। तो नाक से जो पतला सा म्यूकस बह रहा है, कहाँ से बहेगा? नेज़ल टिश्यूज से। तो ये किस कारण से होता है? जब भी आपको एलर्जिक रिएक्शंस हैं, कोई इन्फेक्शन हुआ है, कोल्ड हुआ है, या फिर ऐसे वेदर कंडीशंस में आप हैं, या फिर सच काइंड ऑफ ड्रग और आपको किसी चीज़ की इरिटेशन हो रही है, जिसके कारण आपको नाक में या फिर गले के पीछे, अ, पतला सा बलगम सा फील होता है। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी एक बुक है जिसका नाम है डिजीज़ एंड ट्रीटमेंट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कॉजेज, सिम्टम्स, डायग्नोसिस, ट्रीटमेंट, इस तरीके से हमारी बुक आएगी। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक डिजीज़ दी हुई है जिसका नाम है सिस्टाइटिस। तो सिस्टाइटिस का इंट्रोडक्शन, कॉजेज, ऐसे पीछे हम सीखेंगे, सिम्टम्स, यहाँ पे मेडिसिन्स भी दिखी हुई है। तो आप यहाँ पे इसका डिटेल रिव्यू देख सकते हैं। इस तरीके से पूरी कलर प्रिंटेड बुक आएगी। तो, तो अगर आपको हमारी ये बुक चाहिए तो इसके लिए आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करें, जिससे कि आपकी जो बुक है वो only rupees seven forty nine में फ्री डिलीवरी में आपके घर तक पहुंच जाएगी। आप कॉजेज़ के बारे में सीखें तो किस कारण से रनी नोज़ रहता है। सबसे पहला जो अफेक्ट करता है वो है टेम्परेचर।
तो जैसे ही वेदर चेंज हो रहा है, कोल्ड यानी कि ठंडी की सीज़न चल रही है, तो तब भी आपके हो सकता है। Then shedding of tears, जब भी आपके आँखों में से पानी आ रहे हैं या फिर आप रो रहे हैं तो उस कंडीशन में भी आपके नाक से पानी बह सकता है। किसी को sinus इन्फेक्शन है जिसे हम sinusitis कहते हैं, नज़ल में फॉरेन पार्टिकल्स है, नॉन एलर्जिक राइनाइटिस है और प्रेगनेंसी राइनाइटिस, तो उन कंडीशन में आपको रनी नोज रह सकता है। लेकिन यहाँ पे इस तरीके से हम समझेंगे कि अगर किसी को हेल्दी sinus है और sinusitis, दोनों में क्या डिफरेंस रहता है। तो ये जो है वो हमारे फेशियल बॉन्ड्स हैं। यहाँ पे आप देखिए कि जब भी आपको इन्फ्लेमेशन होगा तो यहाँ पे आपको रेडनेस आ जाएगी, यहाँ पे फ्लेम रहेगा यानी कि बलगम रहेगा, एक्सेसिव म्यूकस रहेगा, जिसके कारण आपकी नाक से यहाँ से बलगम बह सकता है। अब अनदर कॉजेस के बारे में सीखें, जैसे कि डीकंजेस्टेंट नज़ल स्प्रे आप ओवर यूज़ कर रहे हैं, आरएसवी जिसे हम रेस्पिरेटरी साइनसाइटियल वायरस कहते हैं। तो आरएसवी के सिम्टम्स क्या हैं, ये वायरस क्या है? इस वायरस में आपको कफिंग, स्नीजिंग और रनी नोज, देखिए यहाँ पे तो आरएसवी में ये एक कॉज रहता है रनी नोज का, और डिक्रीज एपेटाइट, फीवर। तो इस कंडीशन में भी आपको एलर्जिक राइनाइटिस या फिर रनी नोज रह सकता है। एलर्जीज में, टोबैको स्मोक करने में, या फिर आप कोई ऐसी इंडस्ट्रियल में जॉब कर रहे हैं, कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी में जॉब कर रहे हैं, या फिर कोई ऐसी इंडस्ट्री है, केमिकल कंपनी है जहाँ से एक्सेसिव जो ख़राब फ्यूम्स आती हैं जिसके कारण आपको रनी नोज़ रहता है। आप सिम्टम्स के बारे में सीखेंगे कि अगर किसी को रनी नोज़ की प्रॉब्लम है तो उसके नाक से पानी बह सकता है, sinus और हेडेक पेन हो सकता है, थ्रोट पेन, थ्रोट में इरिटेशन, नॉस्ट्रिल में रेडनेस होना। तो यहाँ पे आप देखिए कि इस तरीके से बलगम निकल रहा है तो आपकी नॉस्ट्रिल्स यहाँ पे जो है नाक के अंदर की साइड आपको इरिटेशन हो सकती है, तो आप इस तरीके से खुजाने लगते हैं। नज़ल कंडीशन होना, नाक का बंद हो जाना, कांस्टेंट स्निफिंग, माउथ ब्रीदिंग। अगर आपका नाक बंद गया, बंद हो गया है तो आप क्या करेंगे, अपनी मुंह से ब्रीथिंग करने लगेंगे। Then post natal pen, आपको पीछे की साइड पेन सा फील होता है। अब डायग्नोसिस के बारे में सीखेंगे कि इसका निदान कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले पेशेंट को साइन एंड सिम्टम्स के बेस चेक किया जाता है और उसके बाद उसको सीबीसी काउंट यानी कि complete blood count test suggest किया जाता है। नज़ल का स्वैब लेके चेक करते हैं, जैसे कि कोरोना में हुआ था तो कोविड नाइन्टीन के आ, जब फेजेस चल रहे थे उसके समय आपके नज़ल स्वैब्स लेते थे। एलर्जिक टेस्ट हो सकते हैं जिसके कारण आपकी स्किन जो है वो प्रिक करके यानी कि वहाँ से निकाल के उसका एग्जामाइन किया जाता है।
अब हम यहाँ पे देखेंगे कि एक्सरे से भी पता चल सकता है और नेज़ल एंडोस्कोपी। तो नेज़ल एंडोस्कोपी में क्या होता है कि using, using a flexible scope in inserted throughout the nostril to view the sinuses, यानी कि आपकी जो नोस्ट्रिल्स है उसके थ्रू एंडोस्कोप डालते हैं और वहाँ के फोटोग्राफ्स क्लिक करते हैं और उसके बाद वहाँ पे देखते हैं कि बलगम कितना जमा हुआ है। देन सिटी स्कैन, तो सिटी स्कैन से भी आपकी सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड का अगर लीकेज है तो वो भी पता चल सकता है। अब ट्रीटमेंट के बारे में सीखेंगे कि इसका, अ, उपचार कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको drink plenty of fluid, maximum आपको पानी पीना है, डिहाइड्रेटेड नहीं होना है। यूज़ ऑन नेटी प्लॉट। तो नेटी प्लॉट क्या होता है, तो आप यहाँ पे इस इमेज में देख सकते हैं, ये जो है वो नेटी प्लॉट है। तो नेटी प्लॉट में ऐसा फ्लूइड होता है जिससे आप एक नाक से यहाँ से डालेंगे और दूसरे नाक में से आपका पानी इस तरीके से बहेगा, जिससे कि आपको जो फ्लेम है, जो बलगम है, वो बाहर निकल सकता है। नज़ल सलाइन स्प्रे यूज़ कर सकते हैं, डीकंजेशन स्प्रे यूज़ कर सकते हैं। अब मेडिसिन्स के बारे में सीखेंगे कि इसकी मेडिसिन्स क्या है, कैसे इसका ट्रीटमेंट होगा। तो सबसे पहले पेशेंट को, अ, एविल 25 फेनेरामाइन मेलेट, अगर एलर्जी है तो ये सबसे पहले प्राइमरी में सजेस्ट की जाती है, एक टेबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार। देन उसके बाद क्लोरफेनेरामाइन मेलेट सस्टेन रिलीज, तो सी पी एम एस आर, ये नॉर्मल है, ये है एस आर टेबलेट्स। तो एक टेबलेट दिन में एक बार, अगर आप, अ, नॉर्मल ले रहे हैं तो दिन में एक बार या फिर दो बार, अगर आप, अ, एस आर ले रहे हैं तो दिन में एक बार। देन उसके बाद लोराटेडिन टैबलेट टेन एम जी में अवेलेबल रहती है, दिन में एक बार। सेट्रिजिन एलर्जिक रिएक्शन में अच्छी काम करती है, दिन में एक बार। वीडियो के बीच में मैं आपको अगेन बताना चाहती हूँ, हमारी एक बुक है जिसका नाम है डिजीज एंड ट्रीटमेंट। तो अगर आपको हमारी ये बुक चाहिए तो उसके लिए आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कांटेक्ट करें और अपनी जो बुक है वो ओनली रुपीज़ सेवन फोर्टी नाइन में अपने घर पे मंगवा सकते हैं। नाउ अदर ऑप्शंस के बारे में सीखते हैं, जैसे कि लिवोसेट्रिजिन। तो लिवोसेट्रिजिन फाइव एम जी में अवेलेबल रहती है, तो दिन में एक बार पेशेंट को सजेस्ट करते हैं। अगर किसी को इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ गया है, ज़्यादा एलर्जी हो रही है, तो इसका नाम ही है एलेग्रा। तो एलेग्रा के नाम से यहाँ पे देखिए एलेग्रा वन ट्वेंटी एम जी। तो इसमें टू वेरिएंट्स रहते हैं। अगर किसी को, अ, हाई डोज में है तो दिन में एक बार या फिर दो बार सजेस्ट कर सकते हैं। बिलास्टिन, तो बिलास्टिन भी आप ये जो है वो पेशेंट को एक टेबलेट दिन में एक बार सजेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद मॉन्टेलुकास्ट एंड लिवोसेट्रिजिन के कॉम्बिनेशन में मॉन्टेक एलसी, तो एक वेल नोन मेडिसिन है, कई सारे लोगों को ये मेडिसिन सजेस्ट की जा सकती है। तो इसका जो डोज रहता है एक टेबलेट दिन में एक बार। उसके बाद हम स्प्रे की बात करें, नज़ल स्प्रे की, तो विक्स की साइनेक्स माइक्रोमिस्ट, आप यहाँ पे देखें नज़ल सॉल्यूशन, इसमें ऑक्सीमिथाजोलिन हाइड्रोक्लोराइड का डोज रहता है। देन स्टेरिमर, ये भी एक नज़ल कंजेशन को रिलीफ करता है। तो ये जो है वो आपको दिन में एक से दो बार अपने नाक में स्प्रे करना है। देन ऑक्सीमिटाजोलिन हाइड्रोक्लोराइड के नज़ल सॉल्यूशन और ऑट्रिविन ऑक्सी के फास्ट रिलीफ ड्रॉप्स आते हैं। तो ये ओनली आपके 25 सेकंड में आपका ना जो बंद नाक है वो रिलीफ करती है। हिमालय की बात करें तो हिमालय में ब्रेसॉल टैबलेट आती है। तो ये जो टैबलेट है वो दिन में एक बार या फिर दो बार पेशेंट को सजेस्ट करते हैं। चरक कंपनी की कोफोल इम्यूनिटी बूस्टर्स, अब भाई इम्यूनिटी बूस्टर्स क्यों चाहिए? बिकॉज आपको एलर्जिक रिएक्शन हो रही है, स्नीजिंग कर रहे हैं, बार बार स्नीजिंग कर रहे हैं, तो आपकी बॉडी इतना रिस्पॉन्स नहीं कर रही है, तो उसके लिए आपको इम्यूनिटी की ज़रूरत होगी। तो इसके लिए इम्यूनिटी बूस्टर्स देने पड़ते हैं। तो पेशेंट को एक टेबलेट दिन में एक बार या फिर दो बार सजेस्ट कर सकते हैं। एलन के ड्रॉप्स आते हैं, तो एलन की एलर्जी ड्रॉप्स हैं, एलर्जिक रिएक्शन में देते हैं और runny nose में दे सकते हैं, या फिर स्किन एलर्जी, किसी भी तरह की एलर्जी में एलन के ए सेवेंटी फाइव ड्रॉप्स आप सजेस्ट कर सकते हैं। तो आठ से दस drop half cup of water में गुला के दिन में तीन से चार बार पेशेंट को सजेस्ट करने हैं। अब बात करें S B L drops number eight, तो एस बी एल होम्योपैथी की वेल नॉन बहुत अच्छी कंपनी है, होम्योपैथिक मेडिसिन्स बनाती है। तो ड्रॉप नंबर एट एलर्जिक राइनाइटिस, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये जो ड्रॉप्स है वो पाँच से दस ड्रॉप, यहाँ पे आप देखिए एलन के आपको आठ से दस लेने हैं, एस बी एल के आप पाँच से दस ले सकते हैं। इसका भी सेम तरीके से यूज़ रहता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। ऐसे ही डिजीज़ एंड मेडिसिन के बारे में जानकारी चाहिए तो आप मेरे चैनल को यहाँ से सर्कल पे क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching my video.